हेलो गाइस वेल्कम बैक टो माई चैनल तो आज हम लोग फिर से एक वेरी ब्यूटिफुल केक सिखते हैं जो की बार्बी डॉल की होगा यह बहुत ही ईजी और सिंपल वे में आपको मैं बता दूँगा ठीक है इसका कटिंग और टॉटिंग वगरा फिनिशिंग हम लोग इस तो आप लोग देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर चॉकलेट स्पॉंज लिए इसे में कटिंग कर रहा हूं इच स्पॉंज को मैं टू लेयर्स दे रहा हूं ताकि यह थोड़ा हमारा हाइट केक होना चाहिए न इस वजह से इसके बाद नेक्स्ट में यहां पर देख सक आप लोग वह वाल हम इसी के cutting से cover कर लेंगे ताकि वेस्टेज ज्यादा नहीं होगा हमारी केक में ठीक है तो continue देखें आप लोग वीडियो यहां पर यहां पर हम लोग next cake के अंदर juice add करेंगे देख सकते हैं आप लोग यहां पर मैंने शुगर वाटर लिया है ठीक है आप च क्रीम ले रहा हूं कि यानिके मूस क्रीम में कैसे बनता है आपका रीच क्रीम अगर होगा उसके थोड़ा सा ट्रफल गनाश आप दालो इसको अच्छे से मिस कर दो यह वाला क्रीम बन के आजाएगा आपको यहां के अंदर ही थोड़ा सा चोकलेट में अड़ हो जाएगा यह मूस क्रीम है अधरवाइस आपके इसका सप्रेट पैकेड भी पचेस करके इसे बीट करके फिर क्रीम भी बना सकते है यहां पर आपको यह मिल लाएगा मार्केट में इसले अवैलेबल जो के आपको रीच वगरा कंपनी से मिल लाएगा ठीक है जो टॉप कंपनी से इसके बाइट आने के लिए माफ़ पाइट आने के लिए चौको चिप्स भी इसके अंदर मैं आड़ करना हूँ ठीक है स्टेप बाइस्टेप के बूरा देखिए So friends जैसे कि मैं मेरे हर वीडिओ में आप लोग को बताता हूँ कि हमेशा से हमारी cutting अच्छेizes में होना चाहिए और फिल्लिंग भी अच्छे से फिनिशिंग में होना चाहिए तके हमारा केक अच्छा क्षिट हो जाएगा ठीम हमतलब आपका है जो लेजिक होता है और कट क्टिंग जो आप लेय k नशाम है उस्के अपनस्कोंग को अच्छे से च्छत करना ही ठीक है उसके बाद आपका filling याने के फिलिंग वहरा होने के बाद उससे आप अच्छे से आपके hand से press कर सकते हो प्रेस करने के बाद यह अच्छा सेट हो जागा ठीक है और केक कभी भी cutting हो और filling होने के बाद आप इसको deep fridge में अच्छे से set करना होगा friends ठीक है मैं बता रहा हू और मेरा cake थोड़ा सा हिल रहा है क्यों बताओ मैं इस वज़े यह बात का वज़े क्या है क्योंकि मैंने cake को जल्दी जल्दी में मनाया है क्योंकि यहाँ पर मुझे customer को सरिफ और सरिफ within 20 minutes में देना था यह cake इस वज़े से यह cake मेरा थोड़ा सा set नहीं हुआ है तो मैं इस लेड़ जो जूसरे को एक दूसरे को अटायच है न वह भी चीज़े सेट होगा डिफ्रीज में अगर आप कभी भी सेट करोगे तो आपके केको तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर मेरा cake थोड़ा सा शेक हो रहा है friends मैं कोई नहीं इसके अंदर में थोड़ा सा इंस्ट मैंने जिससे बताया था firstly कि यहां पर हम लोग इसका जो pieces बचा है वो वाला pieces ही यहां पर side में add करते जाएंगे केको waste नहीं करेंगे पूरा cake अच्छे समन आएंगे ठीक है और इसका उपर का shape भी लाने के लिए हम लोग थोड़ा सा और cutting करेंगे अगर आपको wasting नहीं करना ह है तो आप यह way में जा सकते हो जैसा 1 kg sponge और half kg sponge मैंने यहां पर लगाया था यह से ऐसे set किया था ठीक है अधरवाइस आप 1 kg sponge में भी आप set कर सकते हो अधरवाइस आप लादी में भी set कर सकते हो थोड़ा सा side cutting आपका waste होगा एकदम याने के doll shape आएगा frog shape जो होता है ना Barbie frog shape shape वह वाला shape आएगा आपको अगर आप cutting करेगा तो यहां पर मैं wastage नहीं कर रहा हूँ इस वज़े से यह technique मैं यहां पर use कर रहा हूँ मेरे cake के अंदर ठीक है आप लोग देख सकते हैं यहां पर अभी मैं इसे अच्छे से cream लगाते जाऊँगा और set करते जाऊँगा देखते जाएए आप लोग step by step यह मेरा अच्छे से set हो गया है फिर मैं इसके पर ठीक है और जहां भी अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं यहां पर इसे अच्छे से set कर लूँगा जो मेरे pieces cutting जो बचा अच्छा था फिर मैं इसे dome shape में ही cut करूँगा जैसा बार भी फ्रॉक आना है वैसे वाले में में कट करूँगा फिर मैं इसके पर next chocolate का गनाश वाला जो ट्रफल होता है उससे में से set करूँगा ताकि एक अच्छे से set हो जाएगा मतलब ट्रॉफल लगाने के बाद आपको एक एक सेत हो जाएगा अधर्वास आप क्रीम भी इसके ऑपर आइस कर सकते हो ठीक है यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैं स्लोली यहां पर ट्रॉफल को पेस्ट कर रहा हूं मेरे ट्रॉफल गनाश को तो इससे अच्छा stick हो जाएगा मेरा केक ठीक है तो देखते लोग पहले कवरिंग कर लेंगे उसके बाद हम इसेशाओ आच्छे सेट होने के लिए चोड़ेंगे श्थेलिए तेन मिनिट्स में इसे 10 मिनिट्स हो जिसे यहाओ लिए इसous रहा है रनिंग ऑर्डर था यह तो एक उसका बार्वी कल यानि के बच्ची का बढ़तर था वह एक बार्वी केक चाहिए और जल्दी चाहिए बता रहा था तो अभी ऐसा भी बना के देना पड़ता है कभी भी कस्टोमर को जल्दी जल्दी में अभी कभी भी आप लोग पॉल्च आता है केख के अंदर जब केक सेट नहीं होता है बराबर सेट नहीं होता है तो देखरें आप लोग यहां पर थोड़ा से बेंड भी हो रहा है मेरा केक मैं इसे ठीक कर लूँगा तो कर्स आप लोग भी यहां पर कभी भी जल्दी ऑडर में दीजें आप वन अगर आप देंगे तो आपको अच्छा रहेगा मतलब वो जो केक बनाएगा ना वो परसन तो हम लोग जो केक बनाएगे उनलोग को भी टाइम मिलेगा केक को अच्छे सेट करने के लिए ठीक है ना जल्दी-जल्दी बनाएगे mostly होता है हम फ्रेंड्स कि हम लोग जल्ली ज प्राइवलिंग में फ्रम बेकरी टू होम वह एक को चांस से हो जाता है कि फॉलोने का गिरने का ठीक है अगर आप सुगी जमाटर में मंगाए तो कंपल सरी यह फॉलोगा ठीक है तो आप लोग का भी मेरे यह सजेस्टिन रहेगा कि आप कभी भी केक और देंगे तो वन डे बिफोर दीजे अधरवाइस मॉर्निंग में ओर दीजे नाइट में ले लिजे ऐसा करिए ठीक है थोड़ा डिस्टेंस दीजे मॉर्निंग में और देने के बाद आप रात में लेने पर भी ऐसा क्या होता है कि और जी ओर फॉम्स होते हैं शेफ्स के पास ठीक है जो बटर की में यहां पर कवरिंग कर लिया हूं इसके पर ठीक हम लोग बटर की में आइसिंग कर रहे हैं तो यहां पर मैंने खीक को मेरी बटर की में कवरिंग कर लिया तो हम लोग जैसे के पिंग कलर हम लोग यहां पर यूज़ कर रहे हैं तो वाइट थोड़ा सा दिखेग 10 to 15 minutes मुझे तो जल्ली देना है 10 to 15 minutes अभी नहीं रख सकता हूँ तो just 2 to 5 minutes रख लूँगा मैं ठीक है तो देखती जाएगे continue So friends ये cake मेरा complete हो चुका है ठीक है अभी यहाँ पर बारी है हमारी flower वाला dotting जो nozzle होता है इससे flowering करने का ठीक है ये very simple इनी easy है friends आप लोग भी घर में ये try कर सकते हो बना सकते हो very easy है ये वाला dotting वाला जो flower होता है ना इससे आप अच्छे से slowly swipe कईचे first एक शोटा सा round लेके आप लोग एक swipe किचें यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग मैं कैसा swipe कर रहा हूँ गूल गुमा रहा हूँ मतलब तो ये flower आपको easily बन के आजेगा ठीक है देख सकते हैं आप लोग कितना beautiful सा flower बन रहा है ठीक है यह देखिए आप लोग पहले मैं first गुमा रहा हूँ छोट असा गुमा रहा हूँ फिर इसके बाद round गुमा दे रहा हूँ यह मैं एक हाथ की help से अच्छे से round गुमा रहा हूँ ताकि फ्लावर आए ठीक है फ्लावर आजा रहा है very simple and very easy आप लोग ट्राइ करोगे ना एक बर तो आप लोग को भी आ जाएगा यहां पर ठीक है तो दो वाला dotting में हाँ पर dark मैंने complete कर लिया है अभी next मैं यहां पर इसका light color में यहां पर उसको अच्छे से cover कर लोगा आप लोग देख सकते हैं अभी यहां पर निच्छे दिश्टना भी थोड़ा white space दिखरा था उसको मैं यहां पर dots dots मार के cover कर ला रहा हूँ आप लोग भी ऐसे कट सकते हो ठीक है यह मेरा complete हो चुका है next वाला भी अभी हम पर मैं टॉप वाला भी complete कर लूँगा ठीक है यह हमारा वेस्टेज नहीं हो आए फ्रेंड्स हम लोग इसे वही स्पांच में बनाए हैं ठीक है जाधा वेस्टेज ही नहीं हो आए तो आप लोग भी अगर वेस्टेज नहीं चाहत available मल जाता है आपको ठीक है न तो यह बार्बी डॉल में यहाँ पर place कर दूँगा center में ठीक है देख लोगा मैं finishing आप लोग भी देखिए यानि कि dotting मार नहीं के बाद आपका finishing कहां पर आ रहा है dotting flower का friend में वहीं पर आप लोग इसको doll को friend face में place करो कभी भी ओके तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं यहां पर मैं dotting से और भी जहां पर भी sides इसका चूटा है वह cover कर ले रहा हूं ठीक है यह मैरा total cover हो चुका है dotting भी flower dotting और वह वाला भी next हमारा है इसका top का जो dress होता है बारभी इसका वह वाला dress हम यहां पर cover करेंगे ठीक है तो आप लोग देख स वाला बनाता हूं अगर आपको nozzle में चाहिए तो आप dots वाला nozzle भी यहां पर यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो first time हम लोग को इसका front याने के front body से हमको cover करना है ताकि एक अच्छा beautiful लोग फस से हमको आए ठीक है ना यहां पर से हम लोग start कर रहें देख सकते हैं हम लोग इसका dress संबग cover कर रहे हैं बना रहे हैं ठीक है थोड़ा सा problem होगा आप यहां पर problem क्या होगा इसका hair doll का जो hair से ना वह वाला बीच में आएगा तो आप लोग इसको थोड़ा सा हटा करके अच्छे से finishing में यान की setting में ला ले सकते हैं यह आपकी creaming simple में बना सकते हैं यह simple decoration है मैं जो dot dots वाला होदा है वो वाला मैं यहां पर cover कर रहा हूँ ठीक है So friends आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमारा doll का dress बन रहा है cover का हो रहा है तो मैं यह बताना चाहूंगा friends आप लोग को यहां पर कि doll cake और आपका कोई भी fresh flower cake हो या फिर कोई भी आपका ऐसा cake हो जो कि very simple and easy cake रहता है जो आप घर में भी बना सकते हो आपको कोई bakery को जाने की जरूरत नहीं है और कोई professional chef को order देने की जरूरत नहीं है आप लोग यह very simple and easy में बस आप 2-4 एक butter paper ले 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 फिर यहां फिर response बना ले अधर वाइस एक खाली sponge आप बेकरी से खरीद के ला ले ठीक है यह cutting कर ले थोड़ी से cream ला ले इसे mix कर ले कि आपके पास stand वगर होना चाहिए तो आप लोग की एक simple and easy way में आप लोग भी बना सकते हो यह doll cake और आपको fresh flower cake मैं एक fresh flower cake भी आपको बना के लगाऊंगा step cake बनाऊंगा next video मैं बनाऊंगा next video या फिर उसके बात और दो तिन videos जबी भी आएगे ना मैं बनाऊंगा तो आप लोग देख लीजिए वहां पर भी आप लोग easy way में बना के आप लोग के घर में जो पर इस पैसे खच्च होगा आप ला लीजे बेकरी से लाले के आप यह बना ले सकते हैं ठीक है आप लोग देख सकते हैं यहां पर मैं हमारी doll complete हो रही है मैं यहां पर इसका sleeve भी बना रहा हूं जैसे frog बना दिया था उसका फिर हाथ पे dotting से cover कर रहा हूं स्लीफ बना रहा ह ठीक है इसमें से कई सारे design आते हैं वैसे simple अगर आप चाहें तो simple भी बना सकते हो ठीक है ना यह वाला अच्छा दिख रहा है मुझे मैं इस वज़े से यह doll के लिए यह वाला बना रहा हूं और भी fountain का भी चाहें तो आप use कर सकते हो इसमें fountain भी doll के जो टॉप का address होता है उसको आप यहाँ पर fountain भी use करके place कर चकते हो very simple in easy हो जाएगा fountain का address अगर आप place करे होए तो ठीक है ना semi fountain हो जाएगा फिर हमारा doll और cake ठीक है तब यहाँ पर मेरा customer का order ऐसे ही था तो मैं ऐसे ही बना रहा हूं ओके तो आप लोग देखते जाहिए step by step so friends हमारे doll का hand का sleeve अच्छे से complete कर लेंगे complete हो चुका है देख लिए अब आपको कहीं भी अगर दिखें चूट रहा है तो आप लोग इसे फिर से complete कर सकते हैं तो यह हमारी totally doll complete हो चुकी बनके तो friends cake बनाने में बहुत महनत लगती यार तो आप लोग का comment एक like comment और subscribe जरूर मि की का video पसंद आया तो others आपके friends को भी share कर सकते हैं मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye take care